नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, आज 31 मार्च है और 31 मार्च की सुबह जब हम आपसे मुखातिब है, उससे ठीक पैंसठ दिनों के बाद यानी 4 जून को 18वीं लोकसभा चुनाव के लिए इस देश का जनमत देश के सामने आ जाएगा। नरेंद्र मोदी का जनमत नरेंद्र मोदी के सामने आ जाएगा, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे का जनमत भी उनके सामने आ जाएगा। यूं कहें कि देश का जनमत, सरकार किसकी बनी, किसे विपक्ष में बैठने का जनादेश मिला, किसे सत्ता पक्ष का जनादेश मिला, किसे गठबंधन धर्म को निभाने का जनादेश मिला, सब कुछ सामने आ जाएगा। लेकिन जनादेश से इतर भी भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक अलग तरह के जनादेश की, कार्यकर्ताओं के जनादेश की प्रतीक्षा भी लंबे समय से हो रही है। सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी पिछले 10 सालों से एक नेता, एक सुपर कार्यकर्ता, एक चेहरा, एक सिंबल, एक विचारधारा और यूं कहें कि एक देवता, jp nadda के शब्दों में देवताओं के देवता, नरेंद्र मोदी के सहारे चुनाव में जा रही है, जनता के बीच जा रही है, शासन भी कर रही है। यानी सत्ता से संगठन तक भारतीय जनता पार्टी में सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति काबिज है, ऐसा परसेप्शन बना हुआ है। इस तरह की धारणा पूरे देश में ही नहीं, यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर विकसित हुई है। लेकिन क्या जिसे रबर स्टैंप समझा गया है, क्या वाकई वो हर वक्त रबर स्टैंप ही होता है? सियासत में अक्सर ऐसा नहीं होता। एक छोटा वाकया आपको सुनाता हूं। साल 1996 का था। नरसिम्हा राव सत्ता से जा चुके थे, उनके दुर्दिन शुरू हो रहे थे, राजनीतिक दुर्दिन शुरू हो रहे थे और कांग्रेस पार्टी में उन्हें पार्टी की कमान छोड़ने पर विवश होना पड़ा था। लेकिन तब नरसिम्हा राव ने कांग्रेस पार्टी का कब्जा रबर स्टाम्प समझे जाने वाले सीताराम केसरी के हाथ में सौंपा। सीताराम केसरी अध्यक्ष बने। अध्यक्ष बनने के साथ माना गया कि नरसिम्हा राव का कब्जा बना रहेगा, लेकिन महीने भी नहीं बीते होंगे कि सीताराम केसरी ने अपनी ताकत का एहसास किया। पहला फरमान नरसिम्हा राव को संसदीय दल के नेता का पद छोड़िए, दूसरा फरमान अगले एक डेढ़ साल बाद लोकसभा का टिकट नहीं मिलेगा आपको, और ये सब सीताराम केसरी ने किया। jp nadda की उम्र सीताराम केसरी जितनी तो नहीं है जब वो अध्यक्ष है। jp nadda सक्षम है। jp nadda आज की तारीख में नरेंद्र मोदी को देवताओं का देवता मानते हैं, लेकिन याद रखिए jp nadda की शुरुआत कहां से हुई है? घात प्रतिघात, संधियों और दुर्भिसंधियों के बीच, इस देश के एक स्वर्णिम इतिहास के बीच एक अलग तरह का इतिहास, चाहे अजातशत्रु और बिंबिसार के दौर का इतिहास हो, चाहे वो इतिहास गौतम बुद्ध के बाद घनानंद के दौर का इतिहास हो, चाहे वो इतिहास मौर्य पीरियड का इतिहास हो, हर दौर में पाटलिपुत्र की सियासत ऐसे लिखी गई जो आधुनिक दौर में विपक्ष परिवर्तन के रूप में आपको देखने को मिलती है। सत्ता परिवर्तन 18 साल 19 सालों से नहीं हो रहा है, विपक्ष परिवर्तन हो रहा है। नीतीश कुमार सत्ता में जमे हुए हैं और कभी भारतीय जनता पार्टी पलटी मार रही है तो कभी राष्ट्रीय जनता दल पलटी मार रही है। नीतीश कुमार जमे हुए हैं, भले ही लोगों को लगेगा नीतीश कुमार पलटी मार रहे हैं, लेकिन उनकी कुर्सी कहाँ पलटी है? वो तो पलटी, वो अब तो अपनी जगह फिक्स है। तो क्या jp nadda भी उसी स्कूल के प्रोडक्ट है जिस स्कूल के, जिस राजनीतिक स्कूल के, जिस पटना की राजनीति वाले स्कूल से नीतीश कुमार आए हैं? jp nadda को समझने वाले लोग कहते हैं कि jp nadda की सियासत ऐसा नहीं है कि सिर्फ नरेंद्र मोदी को देवताओं का देवता बनाने से शुरू हुई है। jp nadda की सियासत दरअसल हर दौर में भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक देवता बनाने से शुरू हुई है। jp nadda ने हर दौर के उगते हुए सूरज को सलाम किया। jp nadda ने बीजेपी के अंदर हर उस दौर को देखा है जब से भारतीय जनता पार्टी बनी, चाहे एबीवीपी से लेकर युवा मोर्चा तक और युवा मोर्चा से भारतीय जनता पार्टी तक। दौर लाल कृष्ण आडवाणी का रहा हो, jp nadda का कद बीजेपी में छोटा रहा उस दौर में, लेकिन नड्डा साहब ने आडवाणी जी के साथ पूरी निष्ठा दिखाई। निजाम बदला, वक्त बदला, जैन हवाला कांड ने भी वक्त बदला और जैन हवाला कांड के बाद की परिस्थितियों में jp nadda ने अटल बिहारी वाजपेयी के साथ भी निष्ठा निभाई। वक्त बदला तो फिर लाल कृष्ण आडवाणी के साथ आए, लेकिन लाल कृष्ण आडवाणी खुद जिन्ना की मजार तक चले गए, jp nadda नहीं गए। वक्त को पहचाना और उस वक्त को पहचान कर बदले हुए हालात में राजनाथ सिंह के साथ भी jp nadda खड़े हो गए। और 2014 में जब राजनाथ सिंह गृह मंत्री बने, उस दौर में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष कौन होंगे, इसको लेकर बातें चल रही थी। और राजनाथ सिंह कैंप की तरफ से जो नाम सबसे आगे सुझाया जा रहा था वो नाम jp nadda का था। लेकिन तब नरेंद्र मोदी उगता हुआ सूरज थे भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी और देश की राजनीति में भी। नतीजा ये हुआ jp nadda अध्यक्ष नहीं बन पाए। अध्यक्ष की कुर्सी मिली उत्तर प्रदेश की सियासत में भारतीय जनता पार्टी को 10 से लाकर 10 से आगे बढ़ाकर 71 तक पहुंचाने वाले अमित शाह को। लेकिन अमित शाह भी गृह मंत्री बने राजनाथ सिंह की तरह। और फिर वक्त आया jp nadda का। तब तक jp nadda की निष्ठा राजनाथ सिंह से आगे बढ़कर नरेंद्र मोदी तक पहुंच चुकी थी, अमित शाह तक पहुंच चुकी थी।
राजनीति के मौसम वैज्ञानिक किसे भी कहा जाए, रामविलास पासवान का नाम लोग लेते हैं, लेकिन भाजपा की राजनीति में भले ही चुनावी राजनीति में अब तक जेपी नड्डा नहीं उतरे, भले ही अब तक लोकसभा के मार्फत या विधानसभा के मार्फत सीधे जनता की राजनीति उन्होंने नहीं की, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अंदर सफलता की सीढ़ियां चढ़ने के लिए कब कौन सा देवता बनाना पड़ता है और कब कौन से देवता का हाथ झटक कर खड़ा होना है, ये नड्डा साहब जरूर जानते हैं। इस मामले में जेपी नड्डा का कोई दूसरा मुकाबला भारतीय जनता पार्टी में नहीं कर सकता। एक तरफ हिमाचल की ठंडी वादियों में उनका मूल निवास और एक तरफ पटना की राजनीतिक फिजा के बीच जेपी नड्डा की ग्रूमिंग, जेपी नड्डा की पॉलिटिकल ग्रूमिंग, राजनीतिक व्यक्तित्व का विकास, कहां हिमाचल कहां पटना। तो हिमाचल और पटना के बीच जो खेल हो देखने को मिला और जिस प्रकार से जेपी नड्डा ने अपने व्यक्तित्व का निर्माण Sushil Modi, Rameshwar Chaurasia, Govindacharya school of politics से निकले हुए लोगों के बीच से किया पटना में, वहां उन्होंने जरूर देखा कि सुशील मोदी की तरह हठधर्मी नहीं हुआ जाता। सुशील मोदी की तरह भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक धारा के साथ चलने की जरूरत आने वाले समय में नहीं है और इस मामले में वो सुशील मोदी से आगे निकल गए। तभी वो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद तक पहुंचे। 4 जून को लोकसभा चुनाव की मतगणना है। 4 जून को नतीजे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में अगर आते हैं, यानी नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 272 का आंकड़ा बीजेपी छूने में कामयाब होती है, तब तो देवताओं का देवता बदलने की जरूरत जेपी नड्डा को नहीं पड़ेगी। जेपी नड्डा के लिए देवताओं के देवता वो बने रहेंगे नरेंद्र मोदी। लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी 220 या 220 से नीचे खिसकती है तो याद रखिए ये जेपी नड्डा है। अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर नरेंद्र मोदी तक हर दौर में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के अंदर उगते हुए सूरज को सलाम किया और डूबते हुए सूरज को अस्त होने में अपनी तरफ से कोई भूमिका इनकी ना रही हो, लेकिन हाथ झटक कर छोड़ने में, मुंह मोड़ने में कोई से पीछे नहीं हटे उन जेपी नड्डा को 4 जून के बाद देखने की हसरत पूरे देश को है कि नड्डा साहब क्या करते हैं। क्या नड्डा साहब सीताराम केसरी की भूमिका में आएंगे? नरेंद्र मोदी के लिए सबसे बड़ी चिंता देश की सत्ता नहीं है। देश की सत्ता, सत्ता आनी जानी चीज है, कभी कोई पार्टी जीतेगी, एक पार्टी जीतेगी, कभी दूसरी पार्टी जीतेगी, यह स्वाभाविक प्रक्रिया है। सत्ता कभी भी जनता किसी एक दल के हाथ में नहीं रखती। 34 साल के लेफ्ट फ्रंट के शासन का भी अंत हुआ, यह देश ने देखा। कांग्रेस पार्टी के 30 साल के अबाध शासन का अंत 1977 में हुआ, जो 47 से 77 तक लगातार चल रहा था। मनमोहन सिंह के 10 साल के शासन के अनवरत चले शासन का अंत 2014 में हुआ। नरेंद्र मोदी ने भी 10 साल सत्ता में भोग लिए, सत्ता में रह लिए वो। उसके बाद चार जून को जो नतीजा आएगा, चार जून का नतीजा नरेंद्र मोदी के लिए इस मामले में महत्वपूर्ण है कि देश की सत्ता अगर जानी होगी तो जाएगी, स्वाभाविक प्रक्रिया है, बचनी होगी तो बच जाएगी, वो भी एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की लगाम या भारतीय जनता पार्टी की सत्ता नरेंद्र मोदी और अमित शाह के हाथ में बनी रहे, ये तय करने की जिम्मेदारी चार जून के बाद सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति के हाथ में होगी, और वो व्यक्ति भाजपा के अंदर के मौसम वैज्ञानिक माने जाने वाले jp nadda होंगे। jp nadda क्या चार जून में को यदि नरेंद्र मोदी के नाम के आगे पूर्व प्रधानमंत्री लग जाता है तो क्या तब भी उन्हें वो देवताओं का देवता मानते रहेंगे, या किसी नए देवताओं के देवता की तलाश में लग जाएंगे, या खुद देवताओं का देवता बनने की प्रक्रिया में संघ का आशीर्वाद लेने नागपुर तक पहुंच जाएंगे? कोई नहीं जानता। लेकिन एक बात तो तय है कि सत्ता यदि हाथ से फिसली तो भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी को सबसे पहले किसी एक व्यक्ति की भूमिका पर भूमिका को, को लेकर सतर्क रहना होगा। वो व्यक्ति है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda. सत्ता है तो jp nadda एयरपोर्ट पर अगवानी करने भी पहुंचते हैं, सत्ता है तो नरेंद्र मोदी और अमित शाह के पीछे भी चल लेते हैं jp nadda. लेकिन जब सत्ता नहीं है तो भारतीय जनता पार्टी की सत्ता तो कम से कम jp nadda के हाथ में है। जिस आजादी का अनुभव बतौर भाजपा अध्यक्ष नड्डा साहब ने संभवतः अब तक नहीं किया है, चार जून को तो अनुभव जरूर करेंगे। अगर सत्ता चली जाती है तो चार जून का जो अनुभव होगा वो jp nadda के लिए, कंगना रनौत जो उन्हीं के राज्य से आती है, जो कहती हैं कि असली आजादी तो दो हज़ार चौदह में मिली है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी के अंदर बतौर अध्यक्ष, अध्यक्ष पद के लिए एक आजाद ख्याल, एक आजाद फीलिंग्स jp nadda के मन में क्या चार जून को ही आएगी? यह सवाल आज की तारीख में इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है और ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि जो लोग संघ की कार्यशैली को जानते हैं, जो लोग आरएसएस की बुनियाद को जानते हैं, जो लोग भारतीय जनता पार्टी की कार्य संस्कृति को जानते हैं, वो सब इस बात को जानते हैं कि आडवाणी स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स से लोगों से निकले हुए लोगों ने कैसे लाल कृष्ण आडवाणी को दरकिनार करने में अपनी तरफ से महती भूमिका निभाई। वो सब लोग इस बात से जानते हैं कि गोविंदाचार्य ने जिस युवा पीढ़ी को ग्रूम कर भारतीय जनता पार्टी में आगे लाया और वो पीढ़ी आज भारतीय जनता पार्टी पर राज कर रही है। दिल्ली के दक्षिण दिल्ली के एक छोटे से फ्लैट में रहने वाले गोविंदाचार्य को शायद कोई पूछने भी उनमें से नहीं जाता। तो जब आडवाणी को नहीं पूछा जाता, गोविंदाचार्य को नहीं पूछा जाता, भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में बड़ा रोल निभाने वाले सुंदर सिंह भंडारी को शायद ही किसी ने पूछा हो, तो नरेंद्र मोदी को पूछा जाएगा, अमित शाह को पूछा जाएगा। उन नरेंद्र मोदी और अमित शाह को क्या पूछा जाएगा भाजपा में सत्ता जाने के बाद?
जिनके कार्यकाल में भाजपा के कार्यकर्ताओं ने भी संभवतः सत्ता में होने का, सत्ताधारी पार्टी का कार्यकर्ता होने का अनुभव शायद ही किया हो, भला उस पार्टी के अध्यक्ष अपनी रबर स्टाम्प भूमिका से आजाद होने की खुशी भी नहीं मनाए। अब वो खुशी मनाते हैं या उन्हें भाजपा की कमान एक रबर स्टाम्प अध्यक्ष के तौर पर आगे भी निभानी पड़ेगी, इसके लिए 4 जून, महज पैंसठ दिन आज से पैंसठ दिनों बाद jp nadda ही किस्मत तय करेंगे कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह भारतीय जनता पार्टी के अंदर देवताओं के देवता, बकौल jp nadda जो देवताओं के देवता शब्द कर्नाटक के चुनाव में उन्होंने इस्तेमाल किया, क्या वो देवताओं के देवता बने रहेंगे? नड्डा साहब की भूमिका नरेंद्र मोदी और अमित शाह का किस्मत तय करेगी, राजनीतिक किस्मत तय करेगी। संभवतः इसको लेकर नरेंद्र मोदी और अमित शाह को भी पता होगा कि 4 जून की तारीख के बाद जिस एक व्यक्ति की भूमिका भारतीय जनता पार्टी के अंदर सबसे बड़ी होने वाली है, हो सकती है, वो जगत प्रकाश नड्डा है। देखते रहिए आने वाले वक्त में क्या होता है, लेकिन विपक्ष को भी 4 जून का इंतजार है, नरेंद्र मोदी को भी 4 जून का इंतजार है, यूं कहें कि आरएसएस को, संघ को भी 4 जून का इंतजार है, और सबसे ज्यादा इंतजार अपनी आजादी की बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहे jp nadda को ही संभवतः होगी। इसलिए 4 जून पर हम सब नजर बनाए हुए हैं, आप भी बनाए रहिए। 4 जून के बाद, 4 जून को सत्ता का फैसला होगा, लेकिन 4 जून के बाद भारतीय जनता पार्टी के अंदर की सत्ता का जो फैसला होगा, उस फैसले में नड्डा साहब की भूमिका बहुत बड़ी होगी। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।